पुस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं ग्रेंड घर्मा सन्मार भगवान सिव को बहुत सारे पत्ते और पुस्प पसंद हैं यहां तक कि दाले भी उनको मनुकामनाओं को पूर्ती के लिए अर्पित की जाती है तो भगवान सिव को बिलपत्र के साथ कुछ पुस्प और पत्ते अतिप्री हैं आज हम आपसे जुड़े हैं आक का पौधा यानि जिसको हम आकड़े का पुस्प या पौधा कहते हैं तो भगवान सिव इस बस अगर आप एक भी पुस्प अर्पित कर दें तो सिग्र परसंद होकर आपकी समस्तिक छाओं को पूरा कर देते हैं तो सद्याबहु से भगव्ति भवो से उनको अर्पित करें तो प्रसंद होते हैं तो चलिए आज हम आपको विस्तार से बताएंगे कि स्राबन के मेहने में कि पूधा और उसके पुस्प अर्पित करने से सिब्जी क्या देते हैं बरदान, अगर आप स्राबन के महने में हर रोज आख अकाव या मदार कहा जाता है इसके पुस्प अरपित करें तो सिब जी प्रसन्न होकर सभी कामनाओं की पूर्टी करते हैं अगर पुस्प ना मिले तो इस पेड के पते भी आप धोकर सापकर सिब लिंग पर अरपित कर सकते हैं समस्त मनुकामनाओं आपकी पूर्ण हो जाएगी तो आख के पुस्प की महिमा भी बहुत है तो इस पुस्प का नाम चुकी मदार भी है माना जाता है कि मदार के पुस्प सिब जी को अरपित करने से मोख्ष की प्राप्ती होती है आकड़े या मदार के पुस्प को लेकर ये भी माननेता है कि अगर आप भगवान सिब को एक भी पुस्प अरपित कर दे तो सिग्र परसन्न होते हैं इस पुस्प का परियोग आपको मोख्छ दिलाने वाला होता है और वास्तु में भी इस पौधे को सुक्ष सम्रिद्धी का बढ़ाने वाला और नकात्मक उर्जाओं से बचाने वाला माना गया है तो इस पौधे की महिमा के बारे में सी पुरान में प्रसंग आता है कि अगर आप आग का पौधा घर के सामने लगा लें तो घर के चारों और पौधे की उपस्तिती के कारण घर के लोगों के खिलाब अगर कोई कुछ भी काला जादू बेगर इस्तिमाल कर रहा है तो उसको भगा देता है ये पौधा इस पौधे का प्रियोग जादा तर तंत्र बिद्या में भी होता है और आज हम आपको तंत्री क्रियाओं के बारे में भी इस पौधे और पुस्प से क्या क्या होते हैं कौन सी कामना पूरी की जाती है आज हम आपको विश्तार से बताएंगे ल पानी कारक्त ताकतों से आपकी रख्षा करता है क्योंकि इस पौधे पौधे से उत्पर्न, ओक्सिजन हवा को सुद्ध करने में मदद भी करता है। लेकिन आप अपने घर के दक्षिन पूरब दिसा के बीच में लगा सकते हैं इस पौधे को दक्षिन या उत्तर दिसा में भी लगा सकते हैं। सफेद आख का पौधा घर के में गेट के आज पास या सामने लगाए तो अच्छा है। तो चले पहले हम जानते हैं बिस्तार से इसके महिमाद तो ये जो पेड़ है इसके पत्ते इसके पुस्प इसके जड़ हर एक की एक तांत्रिक प्रियोग होता है तोटके किये जाते हैं जीवन की परिसानियों से मुक्ति पाने के लिए धन आने के लिए वैसे तो कई बार लोग कहते हैं आग का पौधा बिसैला है हला कि यदि आग का सेवन उचित मात्रा में किया जाए तो फिर जटिल से जटिल बिमारियां भी दूर होती है लेकिन ये किसी बैद की सरन में रहकर ही करें वैसे अपने मन से कोई भी काम ना करें लेकिन आज जो हम उपाय बताएंगे तोटके बताएंगे उसको आप कर सकते हैं कहीं उससे कोई हानी नहीं होगी सास्तों के अनुसार आग के पेड़ की पत्तियों को अगर घर के मुख्य दरवाजे के बाहर टांगा जाए तो उस घर पर उस परिवार पर सदस्यों पर हर बुरी नजर दोस्त दूर रहता है और आग के बिच पर उत्पन होने वाले जो सफेद पुस्प होते हैं वो भगवान सिब को बहुत प्री है और भगवान सिब का पसंदीदा रंग भी है इसलिए आग का पुस्प सिब जी को बहुत भाते हैं तो आज हम एक छोटा सा परियोग बताएंगे कई बार क्या होता है बहुत मेहनत के बाद भी पैसे नहीं आते नहीं बचते हैं इसकी बज़ा से घर में किसी तरह का वास्तु दोस्त भी हो सकता है या कुंडली के असुप गरहों का प्रभाव भी होता है लेकिन उनसे छुटकारा पाने के लिए आग का पेड का छोटा सा परियोग बहुत फलता फूलता है तो आज हम छोटा सा परियोग आपको बताएंगे देखिए अगर जीवन में आपको लगे कि जैसे घर में पैसा ही नहीं टिकता धान जिस हिसाब से आता है उसी एनुसार चला जाता है हमेंसा रुपया पैसे की तंगी रहती है अब इस तंगी से बशने के लिए क्या करेंगे अपने घर के मुखे दरवाजे पर आग के पेड की जड याद रखिए आग के पेड की जड लेकिन कैसे लाएंगे देखिए किसी भी आप सनिवार रभीवार मंगलवार के दिन ला सकते हैं लेकिन एक दिन पहले निमंतरन दीजिएगा कैसे देंगे सबसे पहली बात तो आप एक सुपाड़ी एक लोटा जल एक सिक्का लेकर जाईएगा पेड के पास जल डाल दें जहांपर से आपको जड़ निकालना है एक बात हमेशा ही याद रखें पूरा पेड मत उखाड़िएगा थोड़ा सा जड़ लेकर आना है और सिक्का और सुपाड़ी रख दें फिर आप उनसे कहें कि हम आपको कल्ले ने आएंगे इसके बाद अगले दिन सुबह जाईए थोड़ा सा जड़ निकाल कर ले आईए उनको परणाम कीजिए तो जब आग का पेड का जड़ आप ले आएं तब नीले कपड़े यानि ब्लू कपड़ा में लपेड कर अपने घर के मुख्य दरवाजे पर टांग दें लटका दें ऐसक आप चाहें तो नीला धागा भी इस जड़ के उपर से बांद के लटका सकते हैं नगातमक सकतियां घर में परवेश नहीं करती, घर में सुख सम्रिद्धी दिन दूनी राच चोगोनी बढ़ती चली जाती है कई बार क्या होता है कि आपके घर में जैसे होती है मा बेटियां हैं बहुं हैं बहुत दिन से साधी को हो गया है संतान नहीं हो रहा है तब ऐसे में रभी पुस्टे नच्छतर या गुरू पुस्टे नच्छतर के दिन आख के पेड़ का जड़ आप ले आईए और पहले तो जड़ लाकर आप सिब जी के मंदिर में जाएए सिबलिंग पर एक लोटा जलर पित करें और इस जड़ को धोग लीजेगा पहले इसके बास सिबलिंग के उपर से 21 वार वार ले सिधा वार नाय उल्टा नहीं अब इसको लाल धागे के सहरे अपने कमर में बान ले सिब जी के आसिरबास से तीन मेने में ही खुश खबरी मिलेगी तो ये छोटा सा प्रियोग है इसको जरूर करें अब हम बात करते हैं धन की कई बार क्या होता है ना आपके बरकत रूख जाती है सारे काम बिगड़ने लगते हैं तब एक छोटा सा काम करें आग के पेड़ की जड़ थोड़ा सा ले आईए अब लाकर गनेज जी के सामने रखें दोका रखेगा अब पूजा के बाद इस जड़ को अपनी तिजोरी में रखते हैं जो अभी धन की बादाए हैं ना वो समाप्त हो जाएगी वैसे सफेद आग का ज़्यादा महत्व है क्योंकि इसका प्रियोग तंत्र बिद्या में भी होता है इसमें जो पुस्प होते हैं अब देखिए जड़ से निकलने वाले जो दूद होते हैं वो भी बहुत सारे जीवन के परिशानियों को दूर करने वाले होते हैं अगर सुब मुहुर्त में जैसा हमने कहा कि मंगलवार सनिवार के दिन ये प्रियोग करें तो जादा अच्छा है वैसे एक छोटा सा काम आप कर सकते हैं कई बार क्या होता है धन की परिशानी ज्यादा परिशान करती है तब आपके जीवन के कस्टों को दूर करने के लिए आप नियमित रूप से हर सोंबार सिब जी यानि सिबलिंग परिजाब कर आप आप के पुस्प की माला बना कर उनको पहनाए तो आपके जीवन के दुख दूर हो जाते हैं और अगर रभी पुस्य नशत्र में लाल कपड़े में लपेट कर आप का जड़ अपने धन के अस्थान पे रखे या अपने घर में रख दे तो आपके घर में सुक्सान्ती सम्रिद्धी बढ़ती है वैसे ये आप अपने घर में तिजोरी में भी रख सकते हैं कोई दिक्त नहीं है कई बार क्या होता है न सत्र विरोधी बहुत परिसान करते हैं आप तंग आ जाते हैं लेकिन क्या करेंगे कई बार अपने सत्र होते हैं परिसान है आप चाहते हैं कि सत्र परिसान करना छोड़ दे या आपको छोड़ कर ही कहीं चला जाए तो क्या करेंगे सफेद आग का पौधा जहांपे है वहाँ पे जाईए अब उसका एक पत्ता तोड़ ले उस पत्ते पर आग के पौधे से निकलने वाला दूद के सहारे अपने सत्रू का नाम लिखे और वहीं जो आप आग का पेड़ है ना आग का पौधा उसके जो जमीन है वहाँ पर वहीं पर थोड़ा सा मिट्टी हटा कर इस पत्ते को दबा दे आपका सत्रू सांथ हो जाएगा आप चाहें तो इसको जल में भी प्रवाहिद कर सकते हैं अगर आपके आसपास वैसा इस पस्थान है तब तो ये आग का प्रियोग बहुत सारे ऐसे चीज़ों में काम आता है जो आपके हर कस्ट को हर संकट को दूर कर देता है तो याद रखेगा सत्रू का जाम नाम लिखेगा तो दूर से ही लिखेगा उसी आपके पौधे के दूर से थोड़ा सा आप पत्ता तोड़ेंगे तो उससे दूर निकलता है अब उसी के सहारे आप लिखे अगर एक से ज़्यादा सत्रू है तो अलग अलग पत्ते पर हर सत्रू का नाम लिखे यह प्रियोगा आप किसी भी सोंबार, सनीबार, अभिवार, मंगलवार के दिन कर सकते हैं तो आपको रहात भी लेगी और सिपजी को आग का पुष्ट तो भी सेश प्रिय है और अगर एक छोटा सा प्रियो, कई बार होता है कि आपके घर में छोटे बच्चे हैं, उनको नजर लग जाती है अकसर तब्यत खराब रहती है, तब क्या करेंगे? तब सफेज जो आख होता है न पुष्प, इसके 11 पुष्प ले ले उसको माला बना ले, बच्चे को पहना दे आप देखिएगा नजर दोस दूर हो जाएगा रक्षा होगी वैसे आपको पता होगा, कि इस सफेद आख के पौधे की जड़ में 21 साल के बाद, यानि जो 21 साल पुराना पेड़ है उसके जड़ से गनेज जी की आकरिती का कंद निकलता है और इस आकरिती को अगर आप उनकी पूजा करें तो जीवन में रोग, सोक, दुख, कुछ भी परेसान नहीं करता वैसे दो आप जो सफेद आख है न अगर सफेद आख का जड़ अपने घर के मुखे दरवाजे पर टांगते हैं या फिर आपको लगता है आपके घर में कोई बैक्ती है जिसको किसी ने कुछ कर दिया है कई बार ऐसा हो जाता है तब सफेद आख का जड़ लाकर उस बैक्ती को जो पीडित है उनके गले में पहना दें काले धागे के सहरे वैसे सफेद धागा भी चलेगा तोरों में आपको जो इक्छा हो देखिएगा जो भी किसी ने किया होगा वो वापस से उसके पास जला जाएगा हम आज से विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे आपको इससे लाब हो तब लाइक कीजिए वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपनों से सेर कीजिए और अगर कोई प्रश्ण है तो जरूर आप हमारे कमेंट बॉक्स में आईए हर हर महादेव लिखना मत भूलिएगा हम आपसे फिर मिलेंगे दनिवा